हेलो और वेलकम तो क्रीक व्यूव आज हम बात बहने चाहिए टीम इंडे की ऐसे तीन बड़ी पॉलम से कि अगर इनको सौल नहीं किया गया तो ये तीन बड़ी बॉलकर रोजावाइस में हमपर भारी पर सकती है तो हेलो वेलकम तो क्रीक व्यूव इन बड़ी पॉलम पार्ट करने से पहले आपको बता दे कि वरस्तिंडी सीरीज अब खतम हो चुकिया इंडिया फोर वांसे टीन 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 सीरीज को ये तीन बड़ी पॉलम वैसे सबसे बड़ी पॉलम तल हमें वापर सहिपा देखने हो भी लिए पॉलम या पीसरे ओपनर्स के लिए अमारी तीम इंडिया बहुत सारे एक्सपरिमेंट कर दी है मतलब कि इतना उपनिंग के अंदर हमने कभी देखा नहीं होगा इंड़ी टीन यह आए कि हम इतना एक्सपरिमेंट करें फोटर थर्ड ओपनर जैसे आपको पते है दो उपन हो लेकिन अगर कुछ हो जाए जैसे इंजरी हो जाए या कुछ रहने वजय हो जाए उसके लिए बैको उपनर होना जरूरी है तो बैको उपनर के लिए ऐसा लगता कि ऑडिशन चालो है पहले रिशापन को ट्राइ किया जा रहाता है इंग्लेंड सीरीज में तो उसके सुरुपमा यादों में होने माइच एटा है लेकिन आखरी टी टोंटियाए में हैदा नहीं करने होली बात है वोई शर्मा नहीं कहल गते पता है अच्छा रैस दिया होईगो लेकिन स्रेयर स्यर को उपनी दनने के उप्रेजर मैं आपको स्यरी होता हूँ मैंने खबी भी देने सोचा था कि सुरुपमा यादो यह स्रेयर स्यरी उपनी भी जाएंगा ये कि फिर भी इनको भेजा गया टीम मैंचमेंट के सोच थी कि थर्ड उपनर का उपना चीछ है ये इस पर अभी कंश्यन बढ़ें कि सुरुपमा यादों नहीं परफॉर्मेंस दे दी स्रेयर स परफॉर्मा यादो कभी श्रेयर से कभी रिशाफवन उपनी के लिया रहा है ऐसा आपको पता होगा है कि 2019 वलकुप से पहले भी नमबर चार को लेका रहा है बहुत सारा अउडिशन यासा टाइप हो और इसमें अमबटी आए तो बहुत अच्छा खेले उनको खिलाया भी कि आपको पता है कि यह जली इसी फॉलम नहीं है 21 वलकुप से पहले आपने उजी चेल को डॉप कर दिया मैं कभी रिस हो सकता था और वो सारे इंड़ासा कभी नहीं सो सकता है कि यूजी चेल को डॉप भी किया जा सकता है और भी ऐसा कि प्लेंग ले उसने पुरा स्कॉर् सब्सक्राइब नहीं किया गया तो फेना कई वाइक अगले हमारी दिक्क्त हो सकती है जो बड़ी प्रोलम आ रही है विक्ट कीपर क्योंकि आखर दो अप्शिन्स है जो मझे पुड़ा है यकिन दोनों ही जाएंगे तो इसमें से कोई एक ही खिला है तो इसलिए आप दोनो को खिला डोनों में से किसी एक को खिला सकते हैं तो इसलिए लेना पड़े तो थर्ड कॉलम ही है वह भी सेलेक्शन को लेकर अब आउट अल्टनिस की ना मतलब क्या होगा यूजी चल मेरा असा पके ही जाएंगे जाएंगे प्लेग 11 में ही होगे लेकिन जो थर्ड सेक्रें जो मुझे लगता है कि इसा रवी जड़े जाओ लेकि थर्ड स्पिनर को लेकिन शाय सा अडिशीड चल रहा है कि आप देख सकते हैं कि तल आपने कुल्दी व्यादों को खिला है आपने हार अश्वन को अपस ले आए है तीट मंटी आई में और अक्षय पर तेल भी अच् और अच्छी बैटिंग कर सकते हैं और ऐसा ओल राउंडर हार दिक पांट और अभी जड़े आपके टीम में हो नीची है ऐसा फिनिशर आइसा ओल राउंडर राउंडर उसको लेकर भी करने की दिखना थे हैं कि आपने अपने पूरी स्कॉर्ट को सेट नहीं किया है अभी कर जाने कि इस्टा कर अपकले आज या कल में तो भी स्कॉर्ड अनौंस हो सकती उसमें शाहिए से पक्का दिखाईद है कि यह यह प्लेयर से और ऐसा कहा भी जाता है इसे पोस्वी आरे थी कि इस्टा कप्ती रूणी बलकर की स्कॉर्ड जो है वही तो मैसी होएगी उसके विच्वी क्योंकि आपका थावी टीम वरे हैं तो टोर्म में तो टूर्स है पहला इस्टा को अबर इंडिया के इंडिया ने शॉल्ड नहीं कि भारी ना पढ़ जाए वह जो में चातों की इंडिया जीपने वह ज़िए वह जाना कि खत्रे मैं ना आजे तो यह ता अब कुल सबस्क्राइब कर दो कि अब करेंगे ने जानते हो कमेंट के अंडर कुछ एसी सेटिंग्स दी कि कमेंट दिखाई नहीं को टेंट है अब इस सटीश कर दिए और सारे विखेंगे कमेंट इतना में क्या शुक्ता तो चाहिए को में श्रू दो ने दीखेगा है यह और बबबाई